Hello everyone, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ जिम और आज का वीडियो पूरा देखिएगा। मैं बताई हूँ, बहुत सारे लोगों का ये रिक्वेस्ट आ रहा था कि बत्तीस बार पर वीडियो लेकर के आइए, बत्तीस बार का रूटीन शेयर करिए। तो आज का मैं बत्तीस बार का रूटीन ही शेयर कर रही हूँ। तो आप लोग को भी ऐसे रोज़ एक्सरसाइजेस करने हैं। मैं फ़िलहाल जिम कर रही हूँ। मैंने घर पे भी रह के अपना बाईस, तेईस, चौबीस किलो तक वेट कम किया है घर पे एक्सरसाइज करके। तो ये नहीं आप लोग सोचना कि दी जिम कर रही हैं तभी इनका वज़न कम हो रहा है, ऐसा नहीं है। एक्सरसाइज घर पे भी होते हैं, बहुत सारे लोगों ने घर पे भी रह के एक्सरसाइजेस किए हैं। जैसे वो जब एक्सरसाइज मैं कर रही थी उसको अभी जिम में करना होता है, जो कि अकेले हम नहीं कर पाते, वो हमारे जिम ट्रेनर हमको कराते हैं। अभी ये वाला जो मैं एक्सरसाइज कर रही हूँ इसको आप घर पे आराम से कर सकते हैं। ये देखिए एक स्टेपर है इस टाइप का, आपको भी मतलब घर पे कुछ भी होगा इस टाइप का आप रख लेना, थोड़ा ऊँचे में ऊँचे में होगा। इस तरह से आपको करना है, ऐसे जंप करके उस पर जाके फिर ऐसे झुक करके पीछे जाना है, फिर ऐसे इस तरह से आ, सारे एक्सरसाइजेस के चार चार सेट करने होते हैं। ये वाला एक्सरसाइज आप लोग भी घर पे कर सकते, बहुत अच्छा एक्सरसाइज है ये। तो और भी बहुत सारे मैंने एक्सरसाइजेस के वीडियो डाल रखे हैं मेरे चैनल पे, आप लोग जाइए और थोड़ा सा स्क्रॉल करिए, आप लोग को बहुत सारे एक्सरसाइजेस मिलेंगे आप लोग को। तो वो सब एक्सरसाइजेज जो कि घर पे करते हैं वो सब मैं घर पे ही पहले करती थी, वही एक्सरसाइजेस मैंने डाले हैं और आप लोग भी वो एक्सरसाइज को फॉलो कर सकते हैं। और जो मैं रूटीन बताई बताई हूँ आज का, वो उस रूटीन को फॉलो करके आप लोग अपना वेट कम कर सकते हैं, ठीक है। अभी ये वाला जो एक्सरसाइज एक मैं करने जा रही हूँ, ये वाला भी बहुत अच्छा एक्सरसाइज है, आप लोग इसको भी कर सकते हैं। इससे बेली फैट ख़त्म होता है और जांघ जो है वो भी शेप में आते हैं, मतलब दो तीन फ़ायदे इससे हैं। ये देखिए ये वाला, तो इसका भी आपको पचास पचास का करना है, चार सेट करिएगा। तो बहुत सारे एक्सरसाइजेस हैं और मतलब जो कि घर पे भी किए जाते हैं, घर पे करके भी मतलब एक्सरसाइजेस और डाइट से हम अपना वेट कम करते हैं। बहुत सारे अनगिनत लोगों ने मतलब मैंने उनका वज़न कम कराया है <laughs> घर पे एक्सरसाइज करा के और डाइट करके, क्योंकि मैं खुद भी घर पे ही करती थी। अभी मुझे बॉडी टोनिंग करना है तो मैं वेट तो कम कर चुकी हूँ, बट बॉडी टोनिंग करती करना है, थोड़े इंचेस कम करना है, तो इसलिए मैंने जिम ज्वाइन किया हुआ है। तो यहाँ पे हमारे जो जिम ट्रेनर हैं सर जी, वो एक्सरसाइज करवाते हैं पूरा परफेक्ट तरीके से। तो यहाँ पर देखिए ब्रेकफास्ट में मैंने लिया था एग और दो अंडे मैंने लिए हैं। मैं दो से तीन तीन अंडे लगभग डेली खाती हूँ। तो आप लोग ब्रेकफास्ट में चीला ले सकते हो, ओट्स ले सकते हो, पोहा ले सकते हो, और जो कुछ मतलब जो लोग भी ये सब नहीं कर सकते वो एक रोटी सब्जी भी खा सकते हैं बत्तीस बार चीव करके। बत्तीस बार में क्या कुछ खा सकते हैं वो सब कुछ मैं शेयर की हूँ आज के वीडियो में, पूरा ब्लॉग देखिए आप लोग, ठीक है, सब पता चल जाएगा। फिर
मूली ले लिया है, आलू गोभी टमाटर मटर की सब्ज़ी ले लिया है, दही ले लिया है, खिचड़ी तो ये मैं खाऊंगी। तो जैसे कि आप सभी लोग का मतलब कहना था कि बत्तीस बार पे वीडियो लाने के लिए, तो मैं बत्तीस बार चीव करके दिखाऊंगी। और उसके बाद से रोटी आज तो खैर खाना नहीं है रोटी, तो मैं रोटी को भी नेक्स्ट वीडियो में दिखा दूंगी कि उसको मतलब पंद्रह से सोलह टुकड़े करने हैं एक रोटी में। हर एक रोटी के टुकड़े को लेकर सब्जी से खाओ या फिर दही से, मतलब जिस चीज़ से भी आप खा रहे हो उसको, तो आपको उसको बत्तीस बार चबा करके खाना है, ठीक है।
चावल हो, मूली हो, मतलब सैलेड हो, कुछ भी हो, जो भी साबुत चीज़ है, साबुत अनाज है जो, तो उसको आपको बत्तीस बार चीव करके खाना है। तो चावल को कैसे चीव करके खाएंगे वो मैं आपको दिखा दूंगी। बाकी बत्तीस बार में बहुत ज़्यादा कोई ऐसा डाइट नहीं है, जो आपके घर बनता है आपको वही खाना है। हाँ, जंक फूड अवॉइड करना है, मीठा अवॉइड करना है आपको, ठीक है। और घर पे भी अगर तला भुना बनता है जैसे पूड़ी पकौड़ी ये सब, तो उसको भी आपको अवॉइड करना है। बाकी डेली का दाल चावल सब्जी रोटी आप खा सकते हैं। जिनको डाइट करना वो डाइट भी कर सकते हैं। तो डाइट में आप ओट्स वगैरह ले सकते हैं, बेसन का चीला वगैरह ले सकते हैं, ये सब कुछ अपने डाइट में आप शामिल कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी जिनको कुछ नहीं करना है, सिर्फ बत्तीस बार करना है, सिर्फ मतलब घर का ये सब नॉर्मल खाना खा करके भी आपका अच्छा खासा वेट लॉस होगा, लेकिन बत्तीस बार आपको चबा करके खाना है, ठीक है। तो देखिए चावल जैसे आप दाल चावल खा रहे हो तो आपको पूरा भर के चम्मच नहीं लेना है, ठीक है, आधा चम्मच, आधा चम्मच लेना है। अब इसके साथ आप ये खाना चाहते हो, मतलब बत्तीस बार आते आते बिल्कुल मुंह का खाना एकदम मेल्ट हो जाता है। तो आपको यही करना है, जो आप खा रहे हो बिल्कुल <clears throat> वो खाना मुंह में पानी बन जाए तब आपको, तब आपको निगलना है उसको, ठीक है। तो चाहे जब तक आपको लगता है कि अगर बत्तीस बार हो गया, आपको अगर फील भी होता है कि कुछ टुकड़े अभी मुझे लग रहे हैं, तो आप दो चार बार मतलब दो चार बार और मुंह डुला लो, ठीक है, तो हो जाएगा। तो इस तरह से चावल को खाना है, आप इसको दाल के साथ खाइए या सब्जी के साथ खाइए। बाकी रोटी का भी मैं दिखा दूंगी। रोटी में मतलब बता दिया मैंने, समझ में आ गया होगा आप लोग को। पंद्रह सोलह टुकड़े करके हर एक रोटी को, टुकड़े को अगर सब्जी के साथ आप लगा करके खाते हैं तो बस वही, जैसे मतलब इसको आप बत्तीस बार चबा रहे हैं तो वैसे रोटी को भी बत्तीस बार चबाना है, ठीक है। खाना खाने के एक से डेढ़ घंटे बाद आपको ग्रीन टी पीना है। और अगर आप इस तरह से करेंगे, ग्रीन टी भी अपने डाइट में शामिल करेंगे, खाना मतलब बत्तीस
चबा करके खाएंगे तो आपका वेट कम होगा, ठीक है।
खाना खाए मुझे कम से कम दो घंटे I think हो गए, तो मैंने ग्रीन टी बना लिया है। ये लंच के बाद मैं ग्रीन टी ले रही हूँ। आफ्टर मील ग्रीन टी पिए। और जब मैंने बत्तीस बार किया था तो बत्तीस बार में भी मतलब मैंने तीन से चार टाइम ग्रीन टी पिया है, और यही मैंने सभी लोगों को बताया।
तो सभी लोग मतलब जैसे मैं करती थी, लोग करते थे, बहुत अच्छा रिज़ल्ट भी मिला और सर ने भी बताया है कि आफ्टर मील ग्रीन टी ज़रूर पिएँ, तीन टाइम, चार टाइम, जितना भी हो पाता है। जैसे ब्रेकफास्ट के बाद, लंच के बाद, डिनर के बाद और एक रात में पी लिया करें, सोने के टाइम में पी करके फिर सो जाया करें, ठीक है। और नहीं चार बार होता है तो तीन बार पी लीजिए, डिनर के बाद, ब्रेकफास्ट के बाद, लंच के बाद, बट पिए। इससे हमारा मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है, हमारे मेटाबॉलिज्म को ये तेज़ करता है, तो हमारा जो खाना है आसानी से पचता है, तो जो हमारा वेट है तेज़ी से कम होता है, ठीक है। और भी इसमें बहुत सारा कुछ पाया जाता है, बट मेन ये हमारे मेटाबॉलिज्म को ठीक करता है, तो हमारा वेट लॉस में जो है हेल्प करता है मेन चीज़ ये। तो हो रहा है ये शाम का टाइम और ये है मेरा ढेर सारा यमी यमी और हेल्दी हेल्दी सा डिनर। तो ये थोड़ा सा मैंने चूरा लिया है, दो तीन चम्मच होगा चूरा, मैंने ऐसे ही भून लिया था नमक डाल के। और ये है पपीता और शाम के बज रहे हैं साढ़े पाँच। ये है पाइनएप्पल, जो कि मेरा डाइट चेंज हुआ है तो मुझे अपने डाइट में ये शामिल करना है। लंच में, ब्रेकफास्ट में, डिनर में एक स्लाइस मुझे डेली लेना है पाइनएप्पल का। ये ये सब लेना है मुझे। तो जैसे कि <clears throat> lunch मैंने बताया, लंच के बाद ग्रीन टी पिया एक डेढ़ घंटे बाद। शाम का टाइम आता है तो शाम के टाइम में आप इतना ऐसे फ्रूट्स भी खा सकते हो। रात में फ्रूट नहीं लेते हैं, ठीक। फ्रूट आपको पर डे अगर अवेलेबल हो तो पर डे लीजिए, बहुत अच्छा मतलब आपके लिए सही रहेगा। एक तो वीकनेस नहीं आएगी, ग्लो नहीं जाएगा फेस के, रिंकल्स नहीं पड़ेंगे। वेट लॉस कर रहे होते हैं तो ये इन्हीं सब चीज़ों की हमको ज़रूरत पड़ती है। तो ये सब चीज़ें अगर हम खाएंगे तो वो सब चीज़ें हमारी बॉडी को मिलेंगी, तो आपका इजी तरीके से वेट लॉस होगा और कोई प्रॉब्लम, कोई साइड इफेक्ट किसी भी चीज़ का बॉडी में नहीं होगा। मेन यही होता है वेट लॉस हम जब करते हैं तो सही डाइट लेना, हेल्दी डाइट लेना और वर्कआउट करना। बहुत सारे लोग का मतलब ये सोचते हैं कि मैं ये नहीं खाऊंगी, वो नहीं खाऊंगी, जल्दी से पतली हो जाऊंगी। ऐसा नहीं है, आपको खाना भरपूर खाना है, लेकिन डाइट वाला खाना, ये नहीं कि कुछ भी खा लेना है, ठीक है। अब चाहे आप बत्तीस बार कर रहे हैं, चाहे ऐसे वेट लॉस कर रहे हैं जैसे हम कर रहे हैं, सब में डाइट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। बट ये है कि बत्तीस बार में मतलब जो घर का बन रहा है वो सब कुछ भी हम खा सकते हैं, तेल मसाला बहुत ज़्यादा ये सब छोड़ करके। और लेकिन उसको चबा करके खाना है, ठीक है? तो मैं आज को, आज आपको बेसिकली बत्तीस बार के बारे में बता रही हूँ, ठीक है? ये तो मेरे डाइट का हिस्सा था तो मैंने बता दिया। बाकी मैं शाम को ऐसे ही लेती हूँ और हाँ तो मतलब इम्पोर्टेंट बात, डिनर जो है बिल्कुल लाइट लेना है आपको, ठीक है? तो ये मेरा डिनर है, अभी मतलब <clears throat> छः साढ़े छः बजे तक का मैं रखती हूँ अपना डिनर, छः साढ़े छः बजे तक मतलब पाँच से साढ़े छः बजे तक खाती हूँ मैं, ठीक है? तो जब भी मेरा मन होता है, भूख लगी होती है, तभी मैं अपना ले लेता हूँ। तभी मैंने डिनर ले लिया है, ये पूरा मैं अभी खा लूँगी, मेरा पेट जाएगा भर, फिर मुझे भूख भी नहीं लगेगी, क्योंकि जब पेट भर के खा लो ना तो मतलब रात तक भूख नहीं लगती है। फिर रात में मैं पीऊँगी ग्रीन टी, ठीक है? तो आप लोग जैसे कोई लोग बहुत मतलब शौकीन होंगे चाय वगैरह पीने के, शाम का जो चार से पाँच बजे का मतलब टाइम होता है चाय, उस टाइम आप थोड़ा सा वो ले सकते हो, लैया चना, ये बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है? लैया ले लीजिए, भुना वाला चना ले लीजिए, या फिर थोड़ा स्प्राउट भी ले सकते हैं, ठीक है? और नहीं कुछ है तो आप थोड़ा सा ओट्स बना लीजिए ढेर सारे सब्जी डाल करके। फ्रूट्स भी जैसे मैं ले रही हूँ, फ्रूट्स भी ले सकते हैं। मतलब उस टाइम नाश्ते में आप जो भी अगर चाय पीना चाहते हैं तो चाय लीजिए, इस तरह का चूरा हो गया, लैया हो गया और चना भुना हो गया, उसके साथ हो गया, ठीक। मतलब फ्रूट्स कोई भी एक फ्रूट्स ले लो, एप्पल ले लो, अमरूद ले लो, पपीता ले लो, ये सब, ठीक है।
चाय आपको चीनी वाली नहीं लेनी है, गुड़ वाली लेनी है। गुड़ की चाय एक से दो टाइम।
तो ये आपका शाम का हो गया। रात का डिनर आप ओट्स बना सकते हो, ओट्स ढेर सारी सब्जियां लेकर के। उसके बाद से बेसन का चीला आप ले सकते हो, एक बेसन का चीला हरी धनिया चटनी के साथ। और स्मूदी भी ले सकते हो, ots smoothie. लेकिन हाँ, जो डिनर का आपका टाइम है सात बजे के अंदर ही कर लीजिएगा, इससे लेट मत करिएगा, चाहे आप बत्तीस बार में हो या फिर आ, जैसे हम कर रहे हैं वैसे, मतलब उसमें भी आपको छः से सात का बीस का डिनर टाइम रखिएगा। देखो वेट लॉस का जो है ना वो थोड़ा सा सिस्टम चेंज हो जाता है। जो हमारे घर का रूटीन होता है, कभी भी खाओ, कभी भी सो, कभी भी कुछ भी करो, ऐसा नहीं होता। इसमें थोड़ा सा खुद पर वक्त देना होता है। तो आप अपनी पूरी फैमिली में टाइम दे रहे हो, अपने बच्चे, अपने लॉ, अपनी फैमिली, अपना घर, सब में टाइम अपना पूरा चौबीस घंटे दे दे रहे हो। आप अपने लिए टाइम नहीं निकाल सकते। कभी सोचा है आपने कि आप खुद कितने इम्पोर्टेंट हो? जो जिसके लिए आप टाइम देते हो, फैमिली, बच्चा, घर, उन्हीं सबके लिए आप बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो। हाँ, ये अलग बात है, वो हमें इतना इम्पोर्टेंस दे या फिर समझे वो अलग बात है, समझे नहीं समझे वो अलग बात है, बट ये हमें समझना चाहिए कि हमसे वो लोग हैं, अगर हम बीमार पड़े रहेंगे तो उनकी देख रेख कौन करेगा। तो इसलिए आपको भी उतना ही वक्त चाहिए अपने आप को, ठीक है। अपने आप को भी उस चौबीस घंटे में दो तीन घंटे का टाइम निकालो, दो तीन घंटे का दो, ठीक है। तब आप स्वस्थ रहेंगी हमेशा, बीमारियां नहीं लगेंगी, वेट भी कम हो जाएगा आपका, ठीक है। ये सब कुछ करने के लिए थोड़ा टाइम देना होता है, तो आपको टाइम देना ही है।
अभी मैं ये दिखा रही हूँ आपको टी शर्ट <laughs> ये उस टाइम पे मैं पहन रही थी जब मैं मोटी थी। ये देखिए। और अभी देखिए कितना लूज हो गया है ये। <laughs> ये देख रहे हैं आप?
देखिए, कपड़ों से पता चलता है कि हमारे कितने इंचेस कम हुए, कितना वेट कम हुआ। आप लोग देखिए, हाथ भी काफ़ी लूज हो गया हुआ ये उस टाइम पे मुझे फिटिंग आता था, बहुत हल्का आधा आधा इंच लूज रहता था बस।
अभी देख सकते हो आप? अभी मतलब ऐसे ही सारे कपड़े मुझे होते हैं। <laughs> मुझे अच्छा लग रहा है इसको पहन के ढीला ढीला <laughs> कि मतलब मैं कभी ऐसी थी। <laughs> और आज ये कपड़ा कैसा हो गया है। तो ये है। चमत्कार किया है मैंने, चमत्कार। मैंने इंस्टा पे एक वीडियो डाला था, वो वीडियो मेरी वायरल जा रही है, वायरल हो रही है। तो बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट्स उसमें मिल रहे हैं कि आपने बिल्कुल मैजिक कर दिया, जादू कर दिया, बिल्कुल आपने तो एकदम काया पलट दी <laughs> इतना transformation हर किसी को, हर किसी, हर कोई नहीं कर पाता है। <laughs> इतने मैसेज उसमें इतने कमेंट आ रहे हैं, कैसे किया कैसे किया, ठीक है। तो ये है बिल्कुल अमेजिंग वाला transformation मैंने किया है। अगर हाँ देखिए आप फ्रूट्स भी खा रहे हैं, इसको भी आपको चीव करके खाना है। हालांकि ये पपीता वगैरह मतलब पंद्रह बाईस बार, पंद्रह बीस बार अगर आप मतलब मुंह को चलाते हो तो बिल्कुल पानी बन जाता है। जैसे
32 बार अगर करना है तो सबसे पहले अपने अंदर पेशेंस लाना है। तो इस तरह से इत्मीनान से, फुर्सत से बैठ करके आपको अपना खाना
ये थोड़ा कम टाइम में ही बन जाता है पानी, तो कोई नहीं। अगर आपको फील होता है बीस बार, बाईस बार, पच्चीस बार में ही अगर आपके मुंह का ये जो फ्रूट्स है बिल्कुल मेल्ट हो गया तो आप निगल सकते हो, ठीक है। तब फिर ज़रूरी नहीं है कि आप बत्तीस बार उसको चीव करो। बहुत सॉफ्ट है ये, बहुत जल्दी हो जाता है, मतलब मेल्ट हो जाती है मुंह में जा करके। तो ये हो गया आपका बत्तीस बार का रूटीन। आफ्टर मील ग्रीन टी लीजिएगा, ठीक है। बाकी आप लोग को कोई भी क्वेश्चन हो आप हमसे कमेंट करिएगा, उसमें हम बताएंगे आपको, ठीक है। आप लोग स्टार्ट करिए, ठीक है। ये मत सोचो कि सब कुछ मैं अच्छे से डिटेल में बताऊं, ये वीडियो काफ़ी है आपको स्टार्ट करने के लिए। आप स्टार्ट तो करो, रोज़ मेरी वीडियो तो देखो, पूछो। जो लोग बत्तीस बार की जर्नी में है, जो लोग कर रहे हैं, मतलब जो चीज़ करना है आपको नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे जो भी कुछ भी खाना है, आप मुझे कमेंट करो, पूछो, मैं रिप्लाई करूँगी कि दी मतलब मैं ये खा सकती हूँ कि नहीं, वो खा सकती हूँ कि नहीं, ठीक है। जो भी आपको मतलब है। बाकी मेरी वीडियो में जाके देखिए, बहुत सारे डाइट वाले वीडियो मैंने बना रखे हैं। अगर आप डाइट करना चाहते हो तो डाइट मतलब इस बत्तीस बार जर्नी में डाइट भी आप शामिल कर सकते हो, एकदम बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। आप शुरू तो करो, शुरू करो, मेरी वीडियो रोज़ देखो, रोज़ मुझसे बात करो, रोज़ मुझसे पूछो। तो इससे आपका ये फ़ायदा होगा ना कि आप मुझसे टच में रहोगे, कुछ पूछोगे मैं रिप्लाई करूँगी, तो आपको मोटिवेशन मिलेगा इससे।
आप रोज़ के रोज़ मोटिवेट होंगे फिर हमसे, ले सकते हो। बाकी अगर आपको बत्तीस बार में डाइट नहीं करना है ना तो आप जो घर पे बन रहा है, जैसे रोटी सब्ज़ी जनमन घर पे लोगों को मतलब लोगों के शाम को बनता है तो आप एक रोटी सब्ज़ी खा लीजिए, लेकिन सात बजे के पहले। एक रोटी में पंद्रह से सोलह टुकड़े करिए, सब्ज़ी से लेकर के उसको चीव करके आराम से खाइए आधे घंटे बैठ करके, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत अगर डाइट नहीं करना आपको तो जो आपके घर खाना बन रहा वही खाओ आप। शाम को रोटी सब्ज़ी खाओ। ब्रेकफास्ट में भी अगर रोटी सब्ज़ी अगर आप खाना चाहते हैं, एक पतली सी रोटी बना लीजिए, सब्ज़ी से खाइए, ठीक है। चीला, ओट्स और दलिया, ये सब कुछ, पोहा, ये सब कुछ आप डिनर में भी ले सकते हैं और ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं। मिला जुला के आप ये चीज़ करिए। सबसे पहले काम तो आप मेरे चैनल पर जा करके मेरी डाइट वाली वीडियो देख लीजिए, ठीक है। आप स्क्रॉल करिएगा, ढूंढिएगा, थोड़ा सा मेहनत करिए आप लोग, मैं ही अकेले कितना मेहनत करूँ। <laughs> तो वीडियो हर टॉपिक पर वीडियो मेरे चैनल पर पड़ा हुआ है। आप लोग बोलते दीदी इस पर वीडियो ला, इस पर वीडियो ला, सब चीज़ पर मैंने वीडियो ला डाल रखा है। थोड़ा सा मेहनत करिए, मोबाइल उठाइए, मेरा चैनल को ओपन करिए, स्क्रॉल करिए, ढूंढिए थोड़ा किस किस टॉपिक पर वीडियो डाल रखा है मैंने, <laughs> है ना। तो चलिए ये हो गया आज का वीडियो बत्तीस बार के ऊपर। बाकी कुछ भी और आपको जानना होगा कमेंट करिए, उस पर रिप्लाई मैं करूँगी, ठीक है। डेली के ब्लॉग देखिए, मोटिवेट होइए, अपना वेट लॉस करिए आराम से, ठीक है। तो अब मैं चाहूँगी आप सबसे इजाज़त, क्योंकि ये सब मुझे खाना है। <laughs> तो वीडियो ज़रा सा पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नहीं होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ परसों। <laughs> अब एक दिन का गैप हो गया। Bye bye, love you guys, take care, see you soon.